नमस्कार दर्शकों, मैं आपकी वास्तु गुरु मान्या आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल फैमिली गुरु पर। दोस्तों, बाबा बर्फानी के भक्त पूरी तरह से तैयार हैं बाबा बर्फानी के दर्शन कराने के लिए। अमान और बाबा बर्फानी के दर्शन करने के लिए Amarnath Yatra जो है वह 1 जुलाई से शुरू हो रही है। कहा जाता है कि बाबा बर्फानी को के हिम शिवलिंग के दर्शन से ही भक्तों का जो है सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। पौराणिक मान्यताओं के मुताबिक भी अमरनाथ की जो गुफा है वह वो जगह पर है जहां पर भगवान भोलेनाथ ने माता पार्वती को अमर होने का गुप्त रहस्य बताया था। दर्शकों, बाबा अमरनाथ की यात्रा की जो डगर है वह काफी कठिन है। पवित्र गुफा तक पहुंचने में भक्तों को काफी कठिनाइयों का, काफी चुनौतियों का जो है सामना भी करना पड़ता है, जिसकी वजह से कुछ लोग बाबा बर्फानी के दर्शनों, दर्शन नहीं कर पाते हैं। ऐसे में अगर आप भी Amarnath Yatra पर नहीं जा पा रहे हैं तो इसके लिए आप परेशान बिल्कुल ना हो, बिल्कुल भी परेशान ना हो, क्योंकि आज आप घर पर ही रहकर विधि पूर्वक बाबा अमरनाथ की पूजा करने के लिए उनका आशीर्वाद पा सकते हैं और उनकी पूजा कर सकते हैं। बाबा बर्फानी आपकी मनोकामनाओं को जरूर पूरा करेंगे। तो आइए जानते हैं पूजा विधि और उनसे जुड़ी हुई कुछ और बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें। देखिए दोस्तों, बाबा अमरनाथ को की पूजा करने के लिए सबसे पहले तो सुबह उठकर आपको नहाना है, साफ सुथरे कपड़े पहनने हैं, फिर पूजा वाली जगह पर जाकर उसको साफ करना है, अपने हाथों से साफ करें, इंटेंट दे। उसके बाद वहां पर बाबा अमरनाथ के पवित्र हिम शिवलिंग का जो तस्वीर होती है उसको स्थापित करें। लेकिन अगर आपके पास बाबा अमरनाथ की हिम शिवलिंग की तस्वीर मौजूद नहीं है तो उसकी जगह पर आप जो है शिव महा, महाशिव और पार्वती की जो है एक तस्वीर लगा सकते हैं, उसको स्थापित कर सकते हैं। तस्वीर स्थापित करने के बाद बाबा बर्फानी को जो है उनका ध्यान करते हुए उन पे फूल चढ़ाए, बेलपत्र चढ़ाए, चंदन चढ़ाए, अक्षत चढ़ाए, धूप दीप गंध शक्कर, ये सब चीजें उनके ऊपर चढ़ाएं। इसी दौरान शिव पंचाक्षर जो मंत्र होता है ओम नमः शिवाय, इसका जरूर जाप करें। बाबा अमरनाथ की आरती घी के दीपक से ही की जाती है। आप चाहें तो कपूर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद शिव चालीसा जो है पा, जो है पार्वती चालीसा पढ़ें, शिव चालीसा पढ़ें, बाबा अमरनाथ की कथा का पाठ करें। पूजा पूरी होने के बाद आप बाबा अमरनाथ या फिर अमरेश्वर शिवलिंग का ध्यान करते हुए मनोकामना भगवान शंकर के आगे आप अपनी मनोकामना रख दें और फिर अपनी गलतियों की भी माफी जरूर मांगें। भगवान की कृपा से आपके सभी मन्नतें, आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी और घर पर ही रहकर आप Amarnath Yatra करने की पूरी, उनका पूरा फल आपको मिल सकेगा।
दर्शकों, अगर आप Amarnath Yatra करने में सक्षम हैं तो जरूर जाएं, लेकिन अगर आप किसी भी वजह से Amarnath Yatra पर नहीं जा सकते हैं तो घर पर ही रहकर पूजा विधि से आप बाबा बर्फानी के आशीर्वाद को भी पा सकते हैं। तो है ना कितना इजी उपाय। तो डेफिनेटली अगर आप Amarnath Yatra पर नहीं जा पाते हैं तो आप इसको फॉलो करें और अपने, अपने मन से, अपने इंटेंट से, अच्छी इंटेंट से बाबा बर्फानी की, बाबा अमरनाथ की यात्रा का घर बैठे ही सुख उठाएं। नमस्कार।